हाई उरिवन आप सभी का हमारे यूटूब शेले पे वेलकम हैं आज किस इंपॉर्टन क्लास में UGC नेट के एक्जाम में जिस तरह से आपको 100 कोशंस हॉल करने होती हैं वैसे हिस सेशन में हम सभी मिलकर 100 कोशंस हॉल करने वाले ये हल करने वाले हैं इस session में हम नाफ सिर्फ आपको question की answer बतलाएंगे बलकि उसके साथ में हर option आपके साथ में clear करने की कोशिश करेंगे तो यह session यह class आपके लिए बहुत ही helpful साबित होने वाली है तो अगर आप इस channel पे first time visit करें इस channel को जरूर subscribe कीजिएगा साथ ही साथ में अगर आप हमारे टेलिग्राम channel को जोईन करना चाहते हैं इस video के description box में आपको हमारे टेलिग्राम channel का link मिल जाएगा वहां से सीधे आप हमारे टेलिग्राम channel को जोईन कर सकते हैं और अपने exam की शांदार preparation कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज की important class असनाफ के इतबार से दो सही जुम्रों की निशान दही कीजिए चार जुम्रे आपके सामने दियेगे इनमें से दो जुम्रे से के इतबार से सही हैं वो कों से दो जुम्रे की correct है इनकी निशान ही आपको करने उम्मेदे कि आप सब लोगे सवाल का सही जवाब दे चुके होंगे तो भूख कीजिएगा इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड और्शन जो है वो करक जाएगा यानिस के बाड़ने दूसरा जुम्रा आपका सही हो जाएगा और साथ साथ में 24 जुम्रा आपका करक जाएगा दूसरे जुम्रे में गवर कीजिए शामत आमाल वकील साहब जुनों लतीफा ये तीनों ही इंशाये हैं नोट कर लिजिएगा सिन्फ के इतबार से चौते में देखे तनहाई समंदर का बुलावा चकले ये नजमे हैं सिन्फ के इतबार से चले दूसरे सोरे भी शामत आमाल किसका इंशाया है तो आप नोट कर लिजिएगा अहमद जमाल पाशा का वकील साहब किसका इंशाया है तो रशीद आहमद सिद्धिकी का जुनुने लतीफा मुश्ताक अहमद यूस्फिका तनहाई किसकी नजम है फैस हमद फैस की नजम है बहुत ध्यान से सुनना सिर्फ आपको है लास मॉमेंट में प्राक्टिस की विए आपको हो जरूत है समंदर का बुलावा ये किसकी नजम है बीरा जी की चकले किसकी नजम है तो साहिर लुध्यानवी के नोट कर लीजेगा पहले सुमरे में आप देखें हम वहशी है ये अफसानवी मजमुआ है कृष्णी चंगल का एक लड़की अफसानवी मजमुआ है खौजा अहमद अबास का खाब बाकी हैं खुदनविश्ट है आटोबाग्रफी है आलहमस सुरूर की नोट कीजेगा तमाशा घर अफसानवी मजमुआ है इकबाल मजीद का चीनी शायर इंशाया है कनहिया लाल कपूर का एक लड़का तो एक लड़का ये नजम है अखतरुल इमान की किसकी नजम है अखतरुल इमान की चली नेक्स कोशन देखिए दर्जिल के दो जम्रे सही है शायर और उसके मजमुएं के लिहास से दो सही जम्रों की निशान दही कीजिए असगर गुंडवी आतशेगुल जिगर मरादाबादी आतशेगुल मजरुह सुल्तान पूरी घजल इर्फान सिद्धिय की इसम आजब तो इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा आप सब नोट कीजिएगा हमारा फूर्थ आफशन जो है वो करेक्ट हो जाएगा यानि दूसरा जम्रा आपका सही हो जाएगा और साथ ही साथ में तीसरा भी जम्रा आपका करेक्ट हो जाएगा तो आतशेगुल जिगरमडादाबादी का है घजल मजरूर सुल्तान पूरी का है नोट कर लिजेगा ये चीज़े आपको मालूम होने चाहिए इसम आजब किसका है तो नोट कीजिएगा और सने उफाद क्या है पहले चीज़ ये बताएंगे दूसरी आहिम चीज़ जिगरमडाबादी की सने विलादत क्या है और सने उफाद क्या है उसके बाद में मजरूह सुल्तान पूरी की सने विलादत क्या है और सने उफाद क्या है दिन उसके बाद में इर्फान सिद्धिकी की सने विलादत क्या है और सने वफात क्या है ऐसे ही शेहरियार की सने विलादत क्या है और सने विलादत क्या है सने विलादत सने विलादत या आपको बिल्कुल अच्छे से याद होनी चाहिए तो अस्गर गुंडवी के बारे में नोट कीजेगा 1884 एस्वी में गोरफपुर में आपकी पैदाईश हुई है और 1936 में इलाबाद में आपका इंतिकाल हुआ है जिगर मुरादाबादी यानि असल नाम अली सिकंदर 1890 में याद रखेंगे मुरादाबाद में आपकी पैदाईश हुई है और 1960 में गोर्ड़ा में आपका इंतिकाल हुआ है मजरु सुल्तान पूरी असल नाम असराब लहसन 1919 में याद रखेंगे आजम गड़ में पैदाईश हुई है और 2000 एस्वी में बंबे में आपका इंतिकाल हुआ है एर्फान सिद्द्द्द्दिगी 1949 में बदाओं में आपकी पैदाईश हुई है और 2004 में लख्रों में आपका इंतिकाल हुआ है शेहृयार तो शेहरयार के बारे में नोट कीजेगा 1946 इस भी में बरेली में आपकी पैदाईश हुई है और 2012 में अली गड़ में आपका इंतिकाल हुआ है चलिए नेक्स कोशन देखिए जिल में से किस सिंफ में काफिया नहीं होता पहला आफशन है घजल दूसरा है कसीदा तीसरे में हाइको और चौत्वे आफशन में है किता सब्लों जवाब देने की कोशिश कीजिए तो नोट कीजिएगा इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड आफशन यानि हाइको हाइको के बारे मालूँ होना चाहिए एक जापानी सिंफ सुखन है इसमें कितने मिसरे होते हैं तो आपको मालूँ होना चाहिए तीन मिसरे होते हैं इन तीन मिस्रों में कुल कितने साल में होते हैं, कुल कितने अरकान होते हैं, तो याद रखेंगे सत्रा, इनकी तरतीब क्या होती है, पांच, साथ, पांच, ये तरतीब भी आपको याद रखनी होगी, तीन मिस्रों होते हैं, सत्रा अरकान होते हैं, उनकी तरतीब क्या है, प अजीमाबाद, दूसरा है देहली, तीसरा है लाहोर और चोथे आफशन में हैं लखनो तो कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड आफशन यानि लाहोर नोट कर लीजेगा अलाओ किसका अफसानवी मजमुआ है तो आफ सब को मालूम होना चाहिए सुहेल अजीमाबादी का किसका है वही सुहेल अजीमाबादी का जिनकी पैदाईश हुई है 1911 ऐस्वी में पटना में और 1989 ऐस्वी में इलाहाबाद में आपका इंतिकाल हुआ है तदफिन अमल में आई है पटना में चली अब हम लोग बात कर लेते हैं सीधे नेक्स्ट कोशन के बारे में जेल में दो जुम्रे सही हैं सही जुम्रे की निशान दही कीजिए बहुत अच्छे से कोशन को रीट कर लीजिए फिर आप मुझे बताईएगा इस सवाल का सही जवाब क्या है करेक्ट आंसर क्या है तो नोट कीजिएगा इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा जो आप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा यानि पहला आप पर जो जुम्रा है वो सही हो जाएगा और दूसरा भी सही हो जाएगा आमद और रज्स ये मरसिया के अज़ाय तरकीवी में शामल है ऐसी मद़ और हुसन उतलब ये कसीदा के अज़ाय तरकीवी में शामल है बात कर लिए यहां फे मरसिया के अज़ाय तरकीवी के तो याद रखेंगे किस्यदा की अज़जा teşekkür की बात कि जाए तो समें यादक ना होगा तशबीब गुरेज़ मदह दौा या उसमें तलत क्लिर होगे सबी को चलिए नेक्स कोशन देखिए बाले जिब्रील की नजमों की सही तर्टीब बताईए बाले जिब्रील की नजमों की सही तर्टीब बताईए बहुत अहम कोशन देखिए आपके सामने है अमीद कि आप सब लोग इस कोशन को बहुत भी रीड कर चुके होंगे और सही जवाब तक आपके रिसाई भी हो चुकी होगी तो इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा आप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा यानि दौा, मजड़िद कुर्टबा, लेनिन और फरिश्टों का गीत नोट कर लिजिए अल्म अकबाल के बारे मुझे आप बता दीजिए कि आपकी सने विलादत क्या है और सने वफाद क्या है क्लिर लिए साथी साथ में अल्म अकबाल के चार अहम शेरी मजमुए है बांगे दरा, नमबर एक आपको हो जाएगा बांगे दरा दूसरा आपका है बाले जिबरिल, बाले जिबरिल के साथ में जर्बे कलीम और जर्बे कलीम के साथ में अर्मगाने हिजास अर्मगाने हिजाज तो पहले चीज नोट कीज़ेगा 9 नौम बर 1877 को सियाल कोट में शायर मश्रिक अल्लाम अकबाल की पैदाईश हुई है 21 अपरेल 1938 को लाहूर में आपका इंतिकाल हुआ है बागे दरह के इशाहत कब अमल में आई है 1924 में बाल जिब्रियल 1935 लोट कर लिजेगा जर्बे कलीव 1936 अर्मगाने हिजाज 1938 ये तर्तीब भी आपको जह में रखनी है निस कोशन देखिए नक्द शेर किसकी तस्नीफ है कुदामा अबन जाफर की है अबन रशीक की है अब्दलकादर जुर्जानी की है याफर कैस राजी की है तो सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा आप सब मोट कर लिजेगा हमारा फस्ट आफशन यानी खुदामा अबन जाफर एक किताब या अलुम्दा इसका भी जवाब आपको मालूम होना चाहिए मजीद तीन तीन शेर लगाना इस्तिलाह शायरी में क्या कहलाता है पहला आफशन है तजमीन दूसरा है शेर आशोग तीसरा है तरकीब बंद और चोथे आफशन में है तखमीस तो बताईए इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा होफ़ली सब लोग जवाब दे चुके होंगे तो पहले कोशन का सही जवाब नोट कीजेगा हमारा अंसर हो जाएगा फूर्थ आफशन यानि तखमीस तो यहाँ वे बात करते हैं तजमीन किसे कहते हैं शेर आशोग क्या है और इसी के साथ आपने तरकी बंद किसे कहते है तो सबसे पहले बात करते हैं तजमीन तजमीन से मुराद अपने या किसी दूसरे शायर के मिस्रे या शेर पर मिस्रा या मिस्रे लगाना तो उसे क्या कहते हैं तजमीन शेर आशो एक ऐसी सिन्फ जिसमें किसी कौम, मुलक, शेर वदिहाद की बर्बादी और उसकी कभाहकारी को दर्दमंदाना तरीके से बयान किया जाए तर्की बंद वैन जिसमें मुसलसल छे से आठ शेर होते हैं तर्की बंद कहलाती है तर्की बंद जैसे अलम अक्बाल की नजमें तुलवए इसलाम जो कि तर्की बंद की हैत में है चलिए नेक्स कोशन लेखिए मजनु गोरकपूरी किस दबिस्ताने तनकीद के नमाइंदा नाकिद माने जाते हैं तास्तुराती, जमालियाती, उसलूबियाती या फिर साइन्टिफिक तो कोशन का जवाब हो जाएगा हमारा फोर्थ ओप्शन यानि साइन्टिफिक नोट कर लीजेगा तो ये बताएए मजनु गोरकपूरी का असल नाम क्या है दूसरे एहम चीज आपकी सने विलादत क्या है और सने वफात क्या है तो मजनु गोरकपूरी का नाम आप सब मोड कीजेगा आपका नाम है अहमद सिद्देग आपकी पैदाश हुई है उन्नी सो चार में बस्ती तर्परदेश का जिला है उन्नी सो अठासी इस विमें कराशी में आपका इंतिकाल हुआ है चली नेक्स कोशन देखिए जेल में दो जुम्रे सही हैं सही जुम्रों की निशान दही कीजी चार जुम्रे आपके सामने ही चारों जुम्रों को अच्छे से रीट कर लीजिए केरफली रीट कीजिए ताकि कोशन का सही जवाब आपको मालूम हो जाए तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड ऑफशन जो है करेक्ट हो जाएगा यानि दूसरा जुम्रा सही है और साथी साथ में चोथा भी जुम्रा आपका करेक्ट है रास्ता बंद हैं चोटें एक लड़की अफसानवी मज्मुएं हैं एक चादर मैली सी तेड़े लकीर खुदा की बस्ती सिर्फ के इतवार से नौवल है रास्ता बंद है ये जिलानी बानों का है किसका है मैं जिलानी बानों का चोटें किसका है इसमत चोगती का एक लड़की खौजा अहमद अबास एक चादर महली सी नौवल है बेदी का टेड़ी लकीर इसमत चोगती का खुदा की बस्ती शौकत सिद्धिका तीसरे जुम्रे में आप देख ले तो तमाशा घर तमाशा हर इक्बाल मजीद का अफसानी मजमुवा उदास नसले नौवल है अबदल्ला हुसेन का गौदान मुशी प्रेंचन का शाहकार नौवल है चली अब हम लोग बढ़तें सीधे नेक्स्ट पोशन की तरफ जेल में दो बयानाद दिये गी हैं जिनने से एक दावा है और एक दलील है दोनों को गोर सी पड़ी है जेल में दिये गए जवाबात में से सही जवाब की निशान दही की दिये खुदा की बस्ती एक शायकार नौवल है दावा है क्योंकि उसे पहला आदम जी एवार्ड बिला तो इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा आफशन जो है करेक्ट हो जाएगा यानि दावा सही है लेकिन दलील जो है वो गलत है खुदा की बस्ती किसका नौवल है तो आप सब को मालूम होना चाहिए शौकत सिद्गी का ये नौवल है तो ये बताईए इसकी इशाओ कब अमल में आई है पहले चीज़ बताएंगे इसकी इशाओ और साथ ही साथ में इसके मरकजी किरदारों में कौन कौन से नाम आते है तो पहले चीज़ खुदा के बस्ती नौवल जो है शाय हुआ है 1958 में नोट कर लीजेगा मरकजी किरदारों की बत की जाए तो राजा नाम का एक किरदार है नौशा नाम का एक किरदार है और इसी के साथ शामी राजा नौशा शामी ये तीनों ही इस नौवल के मरकजी किरदार है चलिए नेक्स कोशन देखिए तथक्रे और तथक्रा निगारों के इतिबार से सही जवाब की निशान दही कीजी करीम الدین, मिरत अकिमीर, मिरहसन, शैफ्ता की तथक्रे दिये गए है और आपको सही जवाब की निशान दही करनी है उम्मेदे कि आफ सब लोग जवाब दे चुके होंगे तो इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा नोट कीजेगा हमारा फस्ट आप्शन जो है वो करेक्टर हो जाएगा यानि करीम अद्दीन, करीम अद्दीन का कौन सा तथक्रा है तो वो हो जाएगा तवकात शौरा मिर तकी मिर का कौन सा तथक्रा है तो वो है निकात शौरा फार्सी जुबान में अर्दू का पहला तथक्रा है मिर हसन का कौन सा तथकरा हो जाएगा तथकरा शोराए अर्दू मूट कर लिजेगा तथकरा शोराए अर्दू शयुफता का हो जाएगा गुल शने बेखार मूट कर लिजेगा चली नेस कोशन देखिए शायर और अशायर के इतिबार से सही जोड की निशान दही कीजिए हस्रत महानी क्या शेर है? इर्फान सिद्धी का है, मिर्जा गालिब का है और साथ ही साथ में मिर्त गिमीर का भी शेर दिया गया है तो बताईए उस कोशन का सही जवाब क्या है? correct answer क्या है तो रोट कीजिएगा हमारा first option जो है वो correct हो जाएगा यारी हसरत महानी का कौन सा शेर है तो वो ये हो जाएगा तर्फान सिद्धी का पहला हो जाएगा और मिर्जा गालिब का चौथा हो जाएगा मेर तकी मेर का दूसरा शेर हो जाएगा क्लिर हो गया सबी को चली नेक्स कोशन देखिए करेह वालब गुंचा दर हजार सुखन दरजल के सही मिस्वाब से शेर मुकंपल कीजिए बताइए सटकॉशन का इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा तो नोट कीजिएगा इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा आफशन करेक्ट हो जाएगा चमन में मौजे तबस्ण की खोल कर जन्जी ये शेर जो है जो है जो के कसीदा से लिया गया है आप सब को मालूम होना चाहिए जो का कसीदा दर मदह बहादुर शाय जफर जहे निशाद अगर कीजिए उसे तहरीर कसीदा है जहे निशाद अगर कीजिए उसे तहरीर उसी से ये शेर लिया गया है जो की बारे में आप सब को मालूम होना चाहिए शेख मुहम्मद अबराहिम जौक जिनकी विलादत हुई है 779 इस्वी में देहली में और 1854 इस्वी में देहली ही में आपका इंतिकाल हुआ है चलिए नेक्स कोशन देखिए दर्जल में दो जुम्रे सही हैं सही जुम्रे की निशान दही कीजी आप मुझे बताईएगा इस कोशन का इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा तो नोट कीजीएगा इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा तीसरा जो आफशन है वो करेक्ट हो जाएगा यानि दूसरा जुम्रा आपका सही हो जाएगा साथ ही साथ में चोथा भी जुम्रा आपका सही हो जाएगा पत्रस बखारी, रशीद अमद, सिद्धिकी, अहमद, जमाल पाशा इन्शाईये लिखते हैं लाहर का जिग्राफिया किसका इन्शाईया है तो पत्रस बखारी का, शामत आमाल, अहमद, जमाल पाशा का, चारपाई, रशीद अहमद, सिद्धिकी का है, नोट कीजिए चलिए नेक्स कोशन देखिए नाकिद और्म की तस्नीफ के एक बार से दो जुम्रे सही है सही जुम्रे की निशान दही कीजिए बहुत अहम कोशन से सबी आला मसरूर, कलीम अधिन अहमद, मुहमद, असल, एक शाम, हुसे तो इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा, नोट कीजिएगा हमारा फ़र्थ ऑफशन जो है करिक्ट हो जाएगा यानि पहला जम्रा आपका सही हो जाएगा और चोथा भी जम्रा आपका करिक्ट हो जाएगा अदबी तनकीद के मसन्निफ कौन है और साथ ही साथ में अमली तनकीद के मसन्निफ कौन है तो अदबी तनकीद के मसन्निफ हो जाएगे मुहमद, हसन और अमली तनकीद के मसन्निफ हो जाएगे कलीम الدین, अहमद नेक्स कोशन देखिए हुजूर पान दिये बहुत मान होर फरमाईए कि इनसान की वजूद हीच में कुछ इश्का बयान करना अपना लाओ आया करना कुछ निशान दरना ये अक्तिबास किस किताब का है पहला आफशन आपके सामने है करबल कथा दूसरा है रानी कहती कहानी तीसरा है सबरस और चौथे आफशन में हैं बोस्ताने ख्याल तो कोशन का जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड आफशन यानि सबरस सबरस मुला वज्जी की एक तमसीली दासान है इसके ताल्ब से दो फैक्ट बताईए ये दासान मुला वज्जी ने किसकी फरमाईश पर लिखी है और साथी साथ में ये आपने कब लिखी है तो पहले चीज़ ये दासान मुला वज्जी ने लिखी है अब्दुल्ला कुत्ब शाह की फरमाईश पर और ये आपने कब लिखी है तो नोट कर लिजेगा 16.135 ईसवी में कब लिखी है 16.135 ईसवी में चलिए नेक्स कोशन देखिए तारीख विलादत के इत्बार से सही तर्टीब की निशान दही कीजिए मुस्ट इंपर्टन कोशन आपके सामड़े है तारीख विलादत के इत्बार से सही तर्टीब की आपको इर्शान रही करनी है अमीद है कि आप सब लोग इस सवाल का सही जवाब दे चुके होंगे तो अब मैं आपको उता देता हूँ कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा पहला आफशन यानि मुहमद हुस्ञाजाद, हाली, शिबली और इतशाम हुसेद चले इनके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं तो मुहमद हुस्ञाजाद के बारे में नोट कीजिएगा 1830 में बेली में आपकी पैदाईश हुई है और 1910 में लाहूर में आपका इंतिकाल हुआ है हाली 1837 में पानीपत में पैदाइश हुई है और 1914 में पानीपत ही में आपका इंतिकाल हुआ है अलामा शिबली नॉमानी 1877 में आजमगड़ में आपकी पैदाइश हुई है और 1914 इसी में आजमगड़ी में आपका इंतिकाल हुआ है सेद इत शाम हुसेन 1912 इसी में आजमगड़ में आपकी पैदाईश हुई है और 1972 इसी में इलाहबाद यानि प्रियाग राश में आपका इंतिकाल हुआ है देखिए तर्टीव 18, 30, 37, 57, 1912 चले नेक्स कोशन देखिए जेल में दो जुम्रे सिर्फ के लिहाद से सही है सही जुम्रे की निशान दही कीजी चारों ही जुम्रों को आपरेट कर लिए फिरा मुझे बताईएगा इस सवाल का, इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा तो नोट कर लेजेगा इस Question का आज रही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा option जो है correct हो जाएगा नोट कीजेगा दूसरा option का मतलब है कि हमारा दूसरा जुम्रा सही हो जाएगा और तीसरा भी आपका Correct हो जाएगा तो यहाatures बात कर लेते हैं आग का दरीया तो आग का दरिया किसका नावल है कुर्णतुलैन हैदर का खुदा की बस्ती शवक असिद्धी की का और बस्ती किसका नावल है इंतजार खुसेल का अपने दुख मुझे दे दो अफसानी मजमुआ है राजी सिंग देदी का हम वहिशी है कृष्णी जन्द का है रोशनी की रफ्तार ये कुर्णतुलैन हैदर का है अम्राव जन अदा नावल है मिर्जा महमद अधर उस्वा का आकका दरिया कुर्णतुलैन हैदर का ठंडा गोश्ट ठंडा गोश्ट अफसानी मजमुआ है सादत हसन मंटो का नोट कर लिजीगा हम वाशी है कृष्णी चन्द का अफसानी मजमुआ है गोदान नावल है मुशी प्रेम चन्द का अपने दुख मुझे दे दो अफसान भी मजमुआ है राजिन सिंग बेदी का चलिए नेक्स कोश्टन देखिए एक ही मैदान में होने की हैसिय से जेल में दो जुम्रे सही हैं और दो गलत दो सही जुम्रों की निशान दखी कीजिए दो सही जुम्रों की निशान दखी कीजिए तो इस कोश्टन का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड आफशन जो है मचनु गोरकूरी तीसरे में चोथे में देखिए इम्तियाज अलिखा और शीय ग्यान चंजे रशीद असल तो दूसरे जुम्रे में दूसरा जुम्रा ये नाकिदीन का जुम्रा है और चोथा जो है मुहक्टिकीन का जुम्रा है क्लिरो का सभी को अब यहाँ पर एक बार हम लोग समझ लेते हैं अमदाद इमाम असन आपकी सने विलादत क्या एसलेख वफात क्या है ईतशामुसिन के बारे मबात कर चुके है मजनु गोरकूरी के बारे भी विलूग बात कर चुके है अब यहाँ पर चोथे सुमरे देखए इम्तियाज अलिखा उर्शी की सने विलादत क्या है सने वफात ऐसे ग्यान चंद जैन की सने विलादत क्या है सने वफात क्या है ऐसे रशीर असन खा की सने विलादत क्या है और सने वफात क्या है तो सबसे पहले इमदाद इमाम असर आपकी पैदाइश में 1849 पटना में नोट कर लीजेगा 1934 में बिहारी में आपका इंतिकाल हुआ इंतियास अलेखा उर्शिद 1904 में रामपुर में आपकी पैदाइश हुई है नोट कीजेगा और 1981 में रामपुर ही में आपका इंतिकाल हुआ है ग्यान चंद जैन तो आपकी पैदाइश में उनीस सो तेई सीसी में बिजनौर में नोट कर लीजिएगा 2007 में कैलिफोरिया में आपका इंतिकाल हुआ है रशीद हसन खाव 1925 में शाय जहांपुर में आपकी पैदाइश हुई है और 2006 में शाय जहांपुर ही में आपका इंतिकाल हुआ है चलिए ने इस कोशन देखिए जो अलफाज और जो खास तरकी में आहल जुबान की बोलचाल में ज्यादा मुस्तामल और मुक्दाविल है उनको रोज मर्रा कहते है कोशन का सही जवाब हो जाएगा है अलामा शिबल नमाने के एक और अहम किताब है नोट कर लीजेगा चेले अगला कोशिन देखिए जेल के दो सही जुबरों की निशान दही कीजिए आब मुझे बताइए इस कोशिन का ये सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा इबन बतॏता के ताकूब में किसका सफर नावा है तो जवाब हो जाएगा इबन इंशाあ बोट कर लिजेगा अबन इशा जापान चलो जापान चलो ये किसका सफर नामा है तो आपका जवाब हो जाएगा मुझतबा हुसेन बोट कर लिजेगा मुझतबा हुसेन जेल में कौन दुरस नहीं है तलफुजी सोपियात समयाती सोपियात समयी सोपियात या फिर तनफुसी सोपियात तो बताईए इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्टर अंसर क्या हो जाएगा तो हमारा अंसर हो जाएगा फूर्थ ऑफशन यानि तनफुसी सोपिया ये दुरस से नहीं है अगला कोशन देखिएगा जेल में दो बेयानात दियेगे जिनने से एक दावार एक दलील दोनों को गोर से पढ़िया और जेल में दियेगे जवाबात में से सही जवाब की निशान दही कीजी दावा है माबाद जदियत अदबी तफ्वीम तख्लीक के कुली विजदान का रुज़ान है क्योंकि इसमें अदबी आमल के तमाम मुम्किना वसाइल को बर्विकार लाया जाता है तो बताईए इस कोशन का इस सवाल का सही जवाब क्या है करेक्ट अंसर क्या है तो लोट कर लीजेगा हमारा जवाब हो जाएगा फस्ट उप्शन यानि दावा सही है और दलील भी सही है मुसनिफिन और किताबों के इतिबार से सही जवाब की निशान दही के ये बहुत अहन कोशन देखिए आपके सामने ही मुसनिफिन और किताबों के तालुक से आपके एक्जाम में हर बात दो से तीन कोशन बिली जाते हैं आपके तो बताईए इस कोशिन का सही जवाब क्यa हो जाएगा तो स्वाल का सही जवाब क्या हो जाएगा नोट कर लीजेगा हमारा फोर्थ उफिन जो है वो करिक्ट हो जाएगा यानि इम्डाद इमाम असर की किताब कुझसी है तो वो है काशिफ लहाकाई आलम सुरूर की कتاب है ने पुराने चराः इतुशाम हुसेन की है तनकीद जैज़े और कलिम जिन Argentina हमद की है अर्दो तनकीद पर एक नज़र साहल और समंदर एक कोशन का जवाब देजाँगा साहल और समंदर जो है किसका सफरनामा है साहिल और समंदर किसका सफरनामा है इसी किसा साथ में अपनी तलाश में अपनी तलाश में खुदनविश्ट है तो ये किसकी खुदनविश्ट है साहिल और समंदर ये एतशाम हुसें का सफरनामा है नोट कर लिजेगा अपनी तलाश में ये खुदनविश्ट है कलीम अद्दीन अहमद की इस कुशन देखिए किस्सा हमारी बेस और उपाई का अब सुनो तुक अपना ध्यान रख के मेरा हाल सब सुनो किस वास्ते में आया हूँ यहां तक तबाए हो सारा बयान करता हूँ उसका सब्ब सुनो बागव हार मिन अशार से किसका किसा शुरू होता है पहले दर्वेश का चौथे दर्वेश का आजाद बख्त का या फिर खौजाव सब परस्त का तो बताईए इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा तो नोट कीजिए सवाल का सही जवाब है मारा दूसरा आफशन यानि चौथे दर्वेश का नूरे सेहरा में गोया एक चराग तूर का मिसर अवल के निशान दही करके हसरत का ये शेर मकंबल कीजिए तो बताईए इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा वोफिली सब लोग जवाब दे चुके होंगे तो इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड और्फशन यानि खात्र मायूस में नक्ष उम्मी वसलिया हसरत मौनी के बारे में बात करें तो सबसे पहले चीज़ आपका नाम क्या है या आप मुझे बताएंगे हसरत की सने विलादत क्या है और सने वफात क्या है और साथ ही साथ में हसरत मुहाने की खुदनविश्ट क्या है तो पहले चीज़ आपका नाम है सैयद फजलुलहसन नाम नोट कीजेगा सैयद फजलुलहसन पैदाश हुई 1881 इसमें कस्बा मुहान जिला उन्नाव में 1900 इसमें फरंगी महल लखनों में आपका इंतिकाल हुआ है खुदनविश्ट आपकी है मुशाहिदात जिन्दा नोट कर लीजेगा आपकी खुदनविश्ट है मुशाहिदात जिन्दा चलिए नेक्स कोशन देखिए जेल में दो जुम्रे दुरुस्ट रहें सही जुम्रों की निशान दशी कीजिए आप मुझे बताईए इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा तो नोट कीजेगा हमारा थर्ड आप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा यानि पहला जुम्रा आपका सही हो जाएगा साथ ही साथ में तीसरा भी जुम्रा आपका करेक्टर हो जाएगा पहला जुम्रा सही हो जाएगा और उसी के साथ साथ में तीसरा भी जुम्रा आपका सही हो जाएगा पहले जुम्रे मुलावजी ही है रजब अली बेक सुरूर है इंशाओ बाखा इंशा है यानि दास्तान गो है तीसरे में अमानत लकनवी है इम्तियाज अली ताज है हबी तन्वीर है यानि ड्रामा निगारों का ये जुम्रा है क्लिर होगा सबी को चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे नेक्स्ट कोशन की तरफ तर्जमा से मुतालिक दर्याफ्त और बाजियाफ्त के उन्वान से तहरीर करदा मजमून का मुसनिफ कोन है पहला आफ्षन है मुहम्द असन दूसरा है मुहम्द असन असकरी तीसरे में शम्षोर रह्मान फारुकी और चोथे में हैं जोँ अन्सारी तो बताईए इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्त अंसर क्या हो जाएगा तो आफसे नोट कर लिजेगा हमारा सही जवाब हो जाएगा तीसरा आफ्षन यानि शम्षोर रह्मान फारुकी शम्षोर रह्मान फारुकी के बारे में सबसे पहले चीज़ बताईए आपकी सन विलादत क्या है और सन वफात क्या है इंपॉर्डन चीज़ एग्जाम के लिए है तो नोट कीजेगा 1935 सीसी में आजमगर में आपकी पैदाईश हुई है और 2020 में लहाबाद में आपका इंतिकाल हुआ है आपके किताब है शियर शोर अंगेज यूजिसी नेट की एक्जाम में आपसे पूछी जा चुकी है तो जहन में आपको रखना होगा चलिए नेक्स कोशन देखिए उर्दु देले की कदीम जबान नहीं बलकि मुसल्मानों के साथ देहरी जाती है और चुकी मुसल्मान पंजाब से हीरत करके जाते हैं इसलिए जरूरी कि पंजाब से कोई जबान अपने साथ लेकर गए होंगे ये बयान किसका है सेथ सुलिमान नद्वी का है सेथ मुहिद बिन गादरिजोर का है हाफिज महमुद शीरानी का है या फर मसूद हुसेन खा का है तो कोशन का सही जबाब क्या हो जाएगा नोट कीजेगा हमारा थार्ड आफशन यानि हाफिज महमुद शीरानी पंजाब में अब्दू किसकी किताब है हाफिज मैमूद शीरानी की चले यहाँ पर हम लोग सेयद सुलिमान नद्वी की सने विलादत क्या है सने इफात के बारें बात कर लेते हैं ऐसे मुहिद बिन गादरी जोर के बारें बात कर लेते हैं और मसूद हुसेंखा के बारे बात कर लती है इसे आपका रिविजन हो जाएगा सने विलादत और सने वफात का तो स्यूद सुलिमान नद्वी रिविजन क्लास से बहुत अच्छे से सुनना आपको जरूरी है स्यूद सुलिमान नद्वी की जो पैदाईश हुई 1884 इस्वी में देशना बिहार में नोट कीजेगा 1953 में कराची में आपका इंतकाल हुआ है मुहिद्दिन कादरी जोर 1905 में हैदराबाद में पैदाईश हुई है और 1902 में सिर्ण अगर कश्मीर में आपका इंतकाल हुआ है हाफिज मेमोश शीरानी तो 1880 इस्वी में टॉंक राजसान में आपकी पैदाईश हुई है और 1946 में टॉंक राजसान ही में आपका इंतकाल हुआ है मसूद हुसेन खाँ 1919 में कायम गज़ फरुखाबाद में आपकी पैदाईश हुई है और 2010 में अली गड़ में आपका इंतकाल हुआ है चलिए नेक्स कोशन देखिए दो सही जुम्रों की निशान दशी कीजिए बहुत अहम कोशन देखिए आपके सामने है कुछ अफसाने दिये गए हैं और साथ साथ में उनके करिदार सामने दिये गए है इंपॉर्टन कोशन बदनसीब स्वांग मालकिन नए बीबी ये अफसाने किसके हैं मुशी प्रेंचन के हैं तो सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा पहला आफशन जो है करिक्ट हो जाएगा यानि पहला जो जुम्रा है वो सही हो जाएगा और साथ ही साथ में तीसरा भी जुम्रा हमारा करिक्ट हो जाएगा मुशी प्रेंचन के बारे में वैसे आपको मालूम होगा कि आपकी सने विलादत क्या है और सने उफात क्या है आपका पहला नॉवल कोई सा है आपका पहला अफ्सानवी मजमुआ कोई सा है ये सब चीजें बिलकुल आपको क्लिर होनी चाहिए मुशी प्रेंचन का नाम क्या है तो आपका नाम असल नाम धन पत्रा है चलिए अब हम ल का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट अंसर क्यों जो बहुत अहम कोश्चित देखिए आपके सामने हैं इस कोश्चिन का सही जवाब हो जाएगा हमारा फरस्ट आप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा यानि इसे ही गण्य खूबी मीर अमन और मज़ब इश्क निहाल अगला कोश्चिन देखिए मदफन के इतबार से सही जोड की निशान दही कीजिए मदफन के इतबार से सही जोड की निशान दही कीजिए गालब सौदा फानी मुहित दिन कादरी जोर तो इस कोश्चिन का सही जवाब क्या हो जाएगा नोट कीजिएगा हमारा थर्ड आप और फानी की हो जाएगे हैदराबाद मुहिद दिनकादर जोर की है स्री नगर कश्विया चले यहां पे गालिब की सने विलादत और सने फात के बारे में बात की जाती है सौदा के साथ साथ में फानी के बारे में बात कर लेते हैं मुहिद दिनकादर जोर के बारे में अभी हम हुआ है सोधा के बारे नोट करेंगे 1712 इसवी में देली में आपकी पैदाइश हुई है और 1781 इसवी में लखनों में आपका इंतिकाल हुआ है फानी बदा यूनी असल नाम शौकप अले खां 1879 1889 में बदाइश हुई है और नीस सो इसवी में हैदराबाद में आपका इंतिकाल हुआ है चलिए नेक्स कोशन देखिए जेल में से किसमे कसर से मुशदद अलफाज पाए जाते हैं पहला आप्शन आपके सामने बरिजभाशा दूसरा है गुजराती तीसरा है खड़ी बोली और चोथे आप्शन में खर्यानवी तो इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा तीसरा आप्शन यानि खड़ी बोली चलिए नेक्स कोशन देखिए गुली नगमा किस शायर का मजमुए कलाम है जिगर का है फानी का है फ्राग का है या साहिन लुद्यानवी का है तो सीधा सीधा हमारा जवाब हो जाएगा थर्ड आफ्शन यानि फ्राग गॉरकवरी बहुत अहं नाम है तो आप सब को मालूभ होना चाहिए फ्रा विलादर क्या है, अधेसी साहि क्साफ लिज्यानवी की सने विलादर क्या है और उफाद क्या है, तो अनुट कीजीगा, फराग गॉर्क पूरी की पेदाईश हुई 1896 में गॉर्क पूर में और 1982 में देली में आपका इन्तिकाल हुआ है गुले नफ्मा आपका जो मजमुआ है इस पे आपको अर्दू का पहला ग्यान पुरी नाम मिला है 1969 में नोट कर लिजीगा साहिल लुद्यानुई असल नाम है अब्दिलहाई 1921 में नोट की जिगा लुद्याना पंजाब में पैदाइश हुई है और 1980 में मुंबई में आपका इन्तिकाल हुआ है चलिए नेक्स कोउशन देखिए जेल में दो जुम्रे फन के इतबार से सही है सही जुम्रे की निशान रही कीजी तो बताइए इस कोउशन का इस सवाल का सही जवाब क्या हुजाएगा कर एक टांसर क्या हुजाएगा तो नोट कीजेगा हमारा सही जवाब हो जाएगा फोर्थ आफशन करिक्ट हो जाएगा यानि पहला जुम्रा आपका सही हो जाएगा और तीसरा भी आपका सही हो जाएगा चलिए अब हम बढ़ते हैं सीधे नेक्स कोश्चन की तरफ बुस्ताने ख्याल की तरजमा शुदा जिल्दों की सही तर्टीब की निशान दही कीजिए ना दे मोस्ट इंपॉर्टन कोश्चन तो बताइए उस कोश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा करिक्ट आंसर क्या हो जाएगा तो नोट कीजेगा हमारा दूसरा option जो है कर्यक्ट होजाएगा यानि हदायक-लंजार, रियाज-लावसार, शम्श-लानवार, बदल-वसार मतर्जिम कोन है तो मतर्जिम का नाम नोट कीजेगा खुआजा-मान-де-हलवी, बहुत एहम नाम है ख्वाजा अमान देली जो है इसके मतर्जिम है नोट कर लीजीगा चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे नेक्स कोशन की जाने सही तर्टीब की निशान दही कीजी आप मुझे बताएंगे जमानी इतिबार से कौन सी तर्टीब है जो कि बिलकुल दुरस है जो कि बिलकुल दुरस है इसकी निशान दही आपको करनी है तो इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड आफशन यानि हातिम ताबा और अब्दुलखई हातिम यानि शाय हातिम आपका नाम असल में है शेख जहुरुदीन बहुत अहम चीज़ मोट कर लेजएगा आपका असल नाम क्या है? शेख जहुरुदीन मोट कर लेजएगा हातिम का असल नाम होगा शेख जहुरुदीन पैदाइश आपकी हुई है 1699 इस्विमे देली में और 1799 इस्विमे आपका इंतगाल हुआ है ताब़ाँ के बारे बात लिया है गुलाम रब्बानि ताबा असल नाम है गुलाम रब्बानि ताबा रोट कर लीजेगा 1914 यशवे में काइम गजी फरुःचाबाद में आपकी प्यदाइश हुई है और 1902 यशवे में आपका इंतकाल हुआ है अब्दिलही यानि साहिल लुधियानवी अभी हम लोग बात कर चुके हैं 1921 में लुधियाना में आपकी पैदाइश हुई है और 1980 में मुंबई में आपका इंतिकाल हुआ है चलिए नेक्स कोशन देखिए जमानी अतिबार से दर्जिल नाकिदीन की सही तर्तीब क्या होगी बहुत अहम कोशन आपके सामने है जमानी अतिबार से दर्जिल नाकिदीन की सही तर्तीब क्या होगी तो इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा आप पहरे नोट कर लेजएगा सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा आफशन करेक्ट हो जाएगा यानि इमदाद इमाम असर, इतशाम हुसेन, वजीर आगा, शम्शो गहमान फारुती देखें, इमदाद इमाम असर के बारें बात हो गई है, इतशाम हुसेन के बारें भी और शम्शो गहमान फारुती यहां पर सिर्फ बात करते हैं हम लोग वजीर आगा के बारे में तो नोट कीजिएगा, वजीर आगा की जो पैदाइश हुई है, आप पहले उसे नोट कर लिजिएगा, 1922 में पंजाब में आपकी पैदाइश हुई है, और 2010 में लाहोर में आपका इंतिकाल हुआ है चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे, नेक्स कोशिन की तरफ मुंदरसा सिर्फ अशियार में से दौक के अशियार की निशान दशी कीजिए चार आप्शन में हैं, चारो आप्शन में एक एक शेर दिया गया है आपको बताना के में से कौन सा शेर है, जो कि शेख मुहमद इबराहीम दौक करें तो सवाल का सही जवाब हो जाएगा, हमारा दूसरा आफशन जो है करेक्ट हो जाएगा नोट करें सल्ब तगयूर के दाते हादिस से, जमाना अदल सेरित, तेरे बाइत दाल पजीर शेख मुहमद इबराहीम दौक बहुत अहम नाम ज़रूर आप याद रखेंगे चलिए नेक्स कोशन देखिए जमानी अतबार से सही तर्टीब के निशान दही कीजिए तो सवाल का सही जवाब हो जाएगा, हमारा पहला आप्शन करेक्ट हो जाएगा यानि इसलाह जबान की रिवायत, अलिगर तहरी, हलक अरब दौक, माबाद जदीदियत इसलाह जबान की हवाले से सबसे बड़ा काम किसका है, तो आपका जवाब हो जाएगा नासिख, शेख इमाम बख्स नासिख, क्लिर होगा, अलिगर तहरीक के बाने कोन है, जानि अलिगर तहरीक सरसेद अहमद खाँ, हलक अरबाब दौक का कियाम कब अमल में आया है, तो आप सब को मालू होना चाहिए 29 अपरेल 1949, 29 अपरेल 1949 को लाहोर में, कहां पे आया था, लाहोर में, सेद नसीर अहमद जामई, एक अहम नाम है, सेद नसीर अहमद जामई के घर पर इसका कियाम अमल में आया था, चली, नेक्स कोशन देखिए रेग नवाहे काजिम काजिम से क्या मुराद है, नजफ अशरफ, फलिस्तीन, मक्क मौजमा, याफर मदीने मुनवरा तो सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा फूर्थ आफशन यानि मदीने मुनवरा अक्बाल की नजब दौको शौक, उसमें ये लफ़ इसे बाल किया गया है, जरूर आप याद रखेंगे अक्बाल की बारे में हम लोग बात कर चुके हैं, तो चलिए बढ़तें सीधे, नेक्स कोशन की तरफ दरजिल तखलीकात की सही जमानी तर्टीब बलहाजे सने तस्नीफ बताईए, सने तस्नीफ के इतबार से, जमानी इतबार से कौन सी तर्टीब दुरस है, इसकी आपको निशान दही करनी है तो इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा, हमारा दूसरा आफ्शन करिक्ट हो जाएगा, कुत्व मुष्टरी, सैफल मुलोग, तोता नामा और सबरस कुत्व मुष्टरी कब लिखी गई है, तो नोट कीजिएगा, 1609 इस्वी तोता नामा जो है, 1630, सबरस, 1635 नोट कर लिजिएगा, चलिए, अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे, नेक्स कोशन की तरफ जिल की आवाजों को उनके लिसानी नाम से जोड़ी, बा, काफ, घैन, जीव, दोलबी, तालवी, गिशाई, हालकी तो इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा, आप सब लोट कर लिजिएगा, सवाल का सही जवाब हो जाएगा, हमारा थर्ड आफ्शन जो है, वो करेक्ट हो जाएगा, नोट कर लिजिएगा क्लियर हैं सबी को, चलिए, नेक्स कोशन देखिए मुसनिफ और नावल के हवाले से सही जोड की निशान भी कीजिए डिप्टी नजीर अहमद कुर्यतुलेन हैदर हैं अब्डिलहलीम शरड हैं इंतजार हुसेल है तो इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा आप सब वोड कर लिजेगा हमारा दूसरा आफशन करेक्ट हो जाएगा यह जिप्टी नजीर अहमद तौबत अनुसूः अब्डिलहलीम शरड फिर दोसे बरी इंतजार हुसेल बस्ती इंतजार हुसेल बस्ती जिप्टी नजीर अहमद के बारे में बात करते हैं आपकी सने विलादत क्या है सने वफाद क्या है खुरतन हैदर की सने विलादत क्या है सने वफाद क्या है अब्डिलहलीम शरड की सने विलादत क्या है सने वफाद क्या है तो सबसे पहले नजीर अहमद जो कि अर्दू के पहले नावल लिगा तस्लीम किया तिनका पहला नावल है मिरतुल अरूस नजीर अहमद की पैदाइश हुई है 1830 में बिजनौर में नोट कर लिजेगा 1913 में देहली में आपका इंतिकाल हुआ है कुर्यतुलन हैदर 1927 में अलिगण में पैदाइश हुई है और 2007 में ब्रेड़ा में आपका इंतिकाल हुआ है अब्दूलालीम शर्ण 1860 में लखनो में आपकी पैदाइश हुई है और 1926 में लखनो ही में आपका इंतिकाल हुआ है इंतजार हुसेर, 1923 में बिलंद शेहर में पैदाईश हुई है और 2016 में लाहूर में आपका इंतिकाल हुआ है चलिए नेक्स कोशन देखिए जिल में से किसकी सिन्फी शनाफ उसके मखसूस मौजू के बिना पर होती है पहला आप्शन है मतनवी, दूसरा है घजल, तीसरा है शहर आशुप और चौता है रुबाई तो सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड आप्शन यानि शहर आशुप ऐसे सिन्फ जिसमे किसी कौम, मुलक, शहर, बिहाद की तबाहकारी वरबादी का दर्द मांदना तरीके से जिक्र किया जाए उसको बयान किया जाए चली अगला कोशन देखिए खुदा की बस्ती में नियाज किसे शादी करता है तो इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड आप्शन यानि नौशा की मां से खुदा की बस्ती किसका नावल है शौकत सिद्देगी का ये नावल कव शाय हुआ पहली बार जल्दी से बता देजिए ये नावल जो है कितनी फसलों पर मुश्तमिल है मरकJ किրदारों के नाम और साथ ही साथ में शौकत सिद्दीकी की सने व्लादत और सने वफाद तो पहले चीज़ अनावल शाय हुआ है 1958 में नोट कर लीजेगा ये नावल कितनी फसलों पर मुश्तमिल है तो 11 फसलों पर मुश्तमिल है मरकजी किदारों की बात की जाए तो राजा हो जाएगा नोशा है और शामी हो जाएगा शोकत सिद्धिकी की सने विलादत है नोट कीजेगा 1923 में लखनों में आपकी पैदाईश हुई है और 2006 इसी में पाकिस्तान के शहर कराची में आपका इंतिकाल हुआ है चले अगला कोशन देखिए फदली की करबल कथा पांचवी मजलिस का आगाज किस जुम्ले से होता है चार आप्षन में हैं चार जुम्ले हैं इनको रिट कर लेजी फिर बताईए इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा तो नोट कर लिजेगा इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा आफशन जो है करेक्ट हो जाएगा नोट कर लिजेगा कर्बल का था फजल अली खां फजली ने किस की फरमाईश पर लिखी चलिए जवाब दीजेए किस की फरमाईश पर लिखी और साथी साथ में कब लिखे दोने जवाब दीजीगा तो पहली बात ही आपने लिखी है नवाब शर्फ अली खां नवाब शर्फ अली खां की फरमाईश पर लिखी है कब लिखी है 1732-333 में मुहम्मद शाह के हैं में लिखी है फजली की करबल कथा में कुल कितनी मजलसे हैं तो मालूम होना चाहिए बारा मजलसे हैं चलिए नेक्स कोशन देखिए जेल में दो जमरे सही है जेल में दो जमरे सही है सही जमरे की निशान दही कीची तो नोट कीजिए सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा fourth option यानि पहला जुम्रा सही हो जाएगा और दूसरा भी आपका मतला मक्ता रदीफ चेहरा शहादत बैंट तश्वीब रिजम और शहादत तो पहला सही हो जाएगा और साह साहत में दूसरा भी हमारा सही हो जाएगा चलिए निक्स question देखिए बहुत अहम question आपके सामने जेल में चार बयानाद दर्च किये गए हैं सही बयान की निशान दही कीजिए तो बताईए इस question का सही जवाब क्या हो जाएगा correct answer क्या हो जाएगा नोट कर लिजेगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो कोशन का अंसर हो जाएगा हमारा फस्ट आप्शन जो है वो कर्रेक्ट हो जाएगा बेहतरी शेर वो है जो सबसे ज्यादा जूट हो सबसे जूट हो किसका कौल है यह कुदामा इबन जाफर का कौल है इनकी किताब है नक्दुश शेर की मुसन्निफ कौन है कुदामा इबन जा यह किसका बयान है तो यह बयान है इबन रशीक का सही कर लीजिएगा करेट कर लीजिएगा शायरी सनद्गरी नहीं है शायरी को सनद्गरी किसने करार दिया है तो मुहम्मद बिन सलाम ने किसने करार दिया भई मुहम्मद बिन सलाम ने लोट कर लीजिएगा चलिए अब हम ल आई इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्टर अंसर क्या हो जाएगा तो नोट कर लिजेगा इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा फोर्थ आउप्शन यानि पहला आपका सही हो जाएगा और चौथा भी आपका करेक्टर हो जाएगा क्लिर हो गया सभी को अब यहां पर हम लोग बात कर लें अगर कुल याते मीर की या फिर फसाने मुगतला की तो वो चीजें आपको मालूम होनी चाहिए तो फसाने मुगतला दरसल यह नौवल है डिक्टी नजीर अहमद का नोट कर सकते हैं आप सभी लोग अब यहां पर हमनों कुछ बेसिक कीजें डिसकस करते हैं जो पीछे डिसकस करते हा रहे हैं काजी अब्दलवदूत की सने विलादत क्या है और सने वफात क्या है इमतियास के बारें बात हो गई है रशीद के बारें भी हाफिज महमुश शिरानी की सने विलादत क्या है और सने वफात क्या है तो चलिए सबसे पहले आप मोड की दिए काजी अब्दलवदूत की पैदाइश हुई है 1896 इसी में काको बिहार में और 1984 इसी में पटना में आपका इंतिकाल हुआ है महमुश शिरानी की पैदाइश में 1880 इसी में टौंक राजस्थान में और 1946 में पौंक राजस्थान ही में आपका इंतिकाल हुआ है चलिए नेक्स कोशन देखिए अदनी तहकीक मसाइल वत तजिजिया किसकी किताब है ग्यान चंद जैन रशीद हसन खाँ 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 ग्यान चंद कीजिए तारीख वफात के इतिबार से सही तरतीब की निशान दही कीजिए इस कोश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा तो आफ सर्मोड कीजिएगा हमारा फूर्थ ओप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा यानि सौदा जौप घाले इन तीनों के बारे में हम लोग पीशे बा दो दुर्स जुम्रों की निशान दही कीजिए आप मजब बताईएगा इस कोश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्टर जबागा तो सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा फूर्थ ओफ्शन यानि पहला सही हो जाएगा और साथ साथ में चोथा भी आपका पहला सुम्रा नावलों का है नावल निगारों का और चोथा जो है अफसाना निगारों का चलिए अगला कोशन देखिए बोस्ताने ख्याल में तिलिस्म अजराम अजसाम को कौन फतह करता तो इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा नोट कीजेगा हमारा दूसरा आफशन यानि मौईजदीन नोट के लिजेगा बोस्ताने ख्याल मेर मुहमद तक ख्याल की दास्तान है इसके मरकजी कृदारों के अगर हम लोग बात करें तो इसमें एक नाम आपको ज़रूर याद रकना है मौईजदीन का नाम याद रकना है खुरशीद ताजबख्ष का नाम याद रकना है ऐसे ही बदरे मुनीर का ये तीर इसके जो हैं मरकजी करिदारों में आते हैं चलिए अगला कोशन देखिए करिदारों को सही अफसानों से जोड़ी अब्दुरहिम सेंडो, जमील, राहत, खुरशिद आलम अफसाने हैं, शादी, जनाजे, नजारा दर्मिया हैं, बापू, गोपी नाथ इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा तो नोट कीजएगा हमारा फूर्थ आफशन जो है करेक्टर हो जाएगा याने अब्दुरहिम सेंडो, बापू, गोपी नाथ, जमील जो हो जाएंगे ये शादी, अफसाना का खुरदार हैं, ऐसे ही राहत जो है जराजे का एकड़दार है, फुर्षिद आलम, नजारा दर्मिया है अब ये अफसाने किसके हैं, ये भी आपको मालू है शादी जो है, ये मंटू का अफसाना है, नोट कर लीजएगा जराजे किसका अफसाना है, तो इसमा चोगते का है नजार दर्मिया है, खुर्षिद अफसाने का है, बापू गोपिनाथ अगेन ये सादत हसन मंटू का है चलिए नेक्स कोशन देखिए, शायर जो सुने जाते हैं, मस्तखनी औल अहवाल देखे जो कोई फिक्र तरद्द को, फिक्र तरद्द को तो या है इस शेर में मस्तखनी औल अहवाल के क्या माना है, जाहू मरतबावाला, दौलत मंद, बेफिक्रा, दुनियावी तफक्राथ से बेनियास तो सही जवाब हो जाएगा, हमारा फूर्थ आफशन करेक्ट हो जाएगा, दर्द बाला शेर किस शायर का है, तो आपका जवाब हो जाएगा, मिर्जा मुहम्मद, रफीस, सौदा, उनके शेर आशोब से ये शेर लिया गया है चलिए नेक्स कोशन देखिए, जेल में से दो जुम्मरे मुकमल शेर की हैसे सही है, सही जुम्मरे की निशान दही कीजिए, चारो ही आफशन में और जो आशार दिये गए हैं, उनको आप पढ़ लिजी, फिर कोशन का जवाब दीजी, तो सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा और साथी साथ में चौथा भी आपका करिक्ट हो जाएगा, दूसरे और चौथे जुम्रे में जो आशार दिये गए हैं, ये दो के कसीदा दर्मध बहादुर शाय जफर से माखूज हैं, चलिए नेक्स कोशन देखिए, ने कहीं आईश तुम्हारा भी मुफिस हो जाए दोस्तों दर्द को में तुम याद करें, मुम्किन कि खौजा मिर्दद ने फारसी शेर से मजमून अख्ज किया हो, लेकिन यकीन उनका शेर फारसी से बहुत बढ़ गया है, अबल तो फारसी मतला कि मजमून को अपने मकबा में लाना, जिसमें खुद दर्द का लफ जही शायर की दावे पर दलील का हुप्म रखता है, ये राय किस किताब से है और किस की है, अर्दो दब की तनकीद तारीख है, तो शाम हुसें मकदमा शेर उशारी खाली, अर्दो तनकीद पर एक नजजर कलीमो दिन हमद, अर्दो तनकीद का इरता अबादत बरेल में, इ उसको अंग्रेजी में इमेजिनेशन कहते हैं, ये कुवत जिस कदर शायर में आला दर्जे की होगी, उसी कदर उसकी शारी आला दर्जे की होगी, ये एक्तिवास किस किताब से बाकूज है या और ये किसकी राय है, इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा, तो सबसे पह हमारा फूर्थ आफशन मुकदमा शेरोशारी अलताफ सिन खाली, अब यहां पर जो दिगर किताबे दी रहे हैं, अर्दो तनकीद का इर्तिका, अर्दो तनकीद पर एक नजर, अमली तनकीद, इनके मसन्निफिन के नाम भी आपको अच्छे से याद होने चाहिए, चलिए है गुलजारे नसीम, तीसरा है सिहरी बयान और चोथे आफशन में है कुत्व मुश्टरी, इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा नोट कीजेगा हमारा दूसरा आफशन याने गुलजारे नसीम, मसन्वी गुलजारे नसीम, पंडित द्या शंकर नसीम में कब लिखी है इस मसन्वी के इशाद कब अमल में आई है, साथी साथ में नसीम की सने विलादत क्या है और सने वफाद क्या है तो पहली बात ये मसन्वी आपने लिखी है 1839 में, इसकी इशाद अमल में आई है 1844 इसवी में नसीम के विलादत हुई 1811 एसी में लखनों में और 1845 एसी में लखनों ही में आपका इंतिकाल हुआ है चलिए नेक्स कोशन देखिए जेल में से दो जम्रे तस्नीफ के किरिदार के लिहाद से सही हैं सही जम्रे की निशान दोहिए कीजिए आप मुझे बताईएगा इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट आउसर क्या हो जाएगा ओफरी सब लेक जवाब दे चुके होंगे तो सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा पहला आप्शन करेक्ट हो जाएगा यानि पहला जुम्रा सही हो जाएगा और साथी साथ में दूसरा भी जुम्रा आपका करेक्टिक हो जाएगा क्लियर होगा सबी को चलिए नेक्स कोशन देखिए करता है ये दू जुमा से एकसर हम्दु हक्व मदहते पयंबर इस शेर में यक और दो कोई सी सनाथ है पहला आप्शन देखिए है लफ़ नश्ड दूसरे में हुसन ताली तीसरे में तरसी और चोथे में हैं तज़ाद तो बताईए सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट टांसर क्या हो जाएगा कोईशन का जवाब हो जाएगा हमारा फूर्थ ओप्शन यानि तज़ाद ये शेर किस मसनवी से माखूज है तो आपका जवाब हो जाएगा मसनवी गुल्जारे नसीव नोट कर लिजेगा मसनवी गुल्जारे नसीव चलिए अगला कोईशन देखिए कौन पहले पैदा हुआ सही तर्टीब बताईए कौन पहले पैदा हुआ सही तर्टीब बताईए बहुत अहम कोईशन देखिए अगेन आपके सामने है तो पहले सब लोग कोशिश कीजिए इस कोईशन का सही जवाब क्या हो जाएए वहां तक आपके रिसाई हो जाए उमीद है कि आप सब लोग सवाल का सही जवाब दे चुके होंगे तो आपका अंसर हो जाएगा दूसरा आफशन यानि फिराग अली सरदार जाफरी, अख्तर अलाइमान और साहिर लुध्यानवी इसले फिराग के बारे में बात हो चुकी है अलीसरादार जाफरी के बारे में, साहिर लुध्यानवी के बारे में तो सिर्फ हम लोग बात करेंगे अक्तर अलाइमान की सन्हे विलादत और सन्हे वफाद के बारे में 1915 ऐसी में, कब मैने कहाँ 1915 में नजीब अबाद बिजनोर में आपकी पैदाईश हुई है और 1996 में बंबई में आपका इंतकाल हुआ है चलिए नेक्स कोशिन देखिए जिल में चार बेयानात दर्जे हैं सही बेयान की निशान दही किए ख्यालात माकूस, वाकियत लामहदोद, नजरसत ही, फहम और अदराग गएर मामूली हाले कसीदे को बेहत पसंद करते थे हाले ने कहा कि वजन और काफिय से शेयर में हुस्न पैदा होता है चोथा बयान है कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा, नोट कर लीजएगा हमारा थार्ड जो ऑफ्चन है वो करेक्ट हो जाएगा, नोट कर लीजएगा हाले ने कहा, वजन और काफिय से शेयर में हुस्न पैदा होता है पहला बयान है ख्यालात माफूस वाकियत ला महदे नजर सती फहमो इद्राथ गहर मामूली गहर मामूली तो गहर मामूली की जगे पे आप मामूली कर दीजिए तो ये किसका स्टेट्मेंट हो जाएगा तो ये हो जाएगा कलीम الدین अहमद का हाली कसीदे को बेहत पसंद करते बिलकुल नहीं हाली को कसीदा जूट और खुशामों से लबरेज नजर आता है हाली से पहले हमारी शायरी दिल दिल वालों की दुनिया थी तो ये किसका कौल हो जाएगा आल हमस्द सुरूर का नोट कर लिजिएगा चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे नेक्स कोशन की जाने वली के शायरी में क्या नहीं है तखलीकियत नहीं है तसवफ नहीं है पुनूतियत नहीं है रिजायत नहीं है तो सही जवाब हो जाएगा आप मोट कर लिजिएगा हमारा थर्ड आप्शन यानि कुनूतियत मोट कर लिजिएगा वली औरंगाबादी की सने विलादत और सने फात के बारें बात की जाए तो 1668 इसवी में औरंगाबाद में आपकी पैदाईश हुई है 1720-25 इसवी में आंदाबाद में आपका इंतिकाल हुआ है चलिए अगले कुशन देखिए जिल में देगी असनाफ को उनके मारूफ शौरा से जोड़ी रुबाई है शेर आशोब हैं रेखती हैं गता है तो बताईए सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा अमीद ही कि आफ सब लोग जवाब दे चुके हैं तो इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा आफ्शन करेक्ट हो जाएगा यह रुबाई के लिए जाने जाते हैं अमजद हाइदराबादी और शेर आशोब मेर तकीमीर रेखती के लिए हो जाएगे इंशाओला वाहिशा और किता हो जाएगा मौलाना अल्ताफ हुसेन खाली चली अगला कोशन देखिए दिल में दौकी वसलिव याद याद तक बाकी नहीं गालिब के शेर से मिसर सानी की निशान दशी कीजिए तो बताईए इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्टर अंसर क्या हो जाएगा तो आपसे नोट कर लीजेगा हमारा अंसर हो जाएगा दूसरा आफशन आग उस घर में लगी ऐसी की जो था जल गया गालिब की सने विलादे सने फाद की बारे महलुब बात कर चुके हैं तो चली बताईए गालिब के खुतूत का पहला मजमुआ कोंसा है दूसरा मजमुआ कोंसा है गालिब ने दारुस्रूर के नाम से किस जगे को याद किया है गालिब के खुतूत का पहला मजमुआ है और दूसरा मजमुआ है अर्दूय मौला आप नोट कर लिजेगा दूसरा मजमुआ है उर्दुजे मौला दारुस्थरूर के नाम से किस जगे को याद किया है तो आपका जवाब हो जाएगा रामपूर आप नोट कर लिजेगा क्या हो जाएगा भई रामपूर क्लिर हो गया सबी को चलिए अगला कोशन देखिए पार्थ ऑफ्शन यानि फानि बदा यू यूनी को यास्यात का इमाम किस ने कहा तो जवाब जाएगा रशीद अभाब सिध्य किस ने कहा वही रशीद अधिशिध जी ठीड़ी मजरू हुञे अर्फान सिध्यध्य की इनके बारे बात हो चुकी है, सिर्फ हम लोग बात कर लेते हैं यहां पे कलीम आजिस के बारे में, तो कलीम आजिस वो जो शायरी का सबब हुआ है, पहला शेरी में जमुआ है, उन्नी सो च्छबिस में नालंदा बिहार में आपकी पैदाईश हुई है, और दो हजार पंद्रह में हजारी बाग म आपका इंतिकाल हुआ है, चली अगला कोशन देखिए, जेल में दो जम्रे सही हैं, सही जम्रे की निशान दही किए, खाके हिंद, बाजामत, इंकलाब, गुरेज, तो बदाईए इस कोशन का सही जबाब क्या हो जाएगा, करेक्ट टांसर क्या हो जाएगा, सवाल का सही ज जम्रे में इनकलाब और हवेली जो हैं, बाख्दुल महियुदीन की नजम है, बाजामत, अखपरुल इमान की नजम है, मुना जाते बेवा, खाली की नजम है, ऐसे गुरेज, साहिल लुद्यानवी की नजम है, बाजगश्ट, शफीग, फात्मा, शौरा की नजम है, आप स दौला, 1781 इसी में, 1781 इसी में लखनो तश्रीफ लाए आस्फुल दौला, मुर्त खिबिर बहुत अहम नाम है, आपको याद खना होगा, 1722 इसी में आगरे में पैदाईश हुई है, और 1810 में लखनो में आपका इंतिकाल हुआ है, चलिए, नेक्स कोशन देखिए, जेल मे जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा, इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा, हमारा दूसरा ऑफ्षन जो है करेक्ट हो जाएगा, दूसरा जुम्रा आपका सही हो जाएगा, और साथी साथ में तीसरा भी जुम्रा आपका करेक्ट हो जाएगा, आग का चोटें इसमें चोटी चलिए नेक्स कोशन देखिए तारिख विलादत के इतिबार से सही तर्टीब की निशान दखी कीजिए बहुत अहम कोशन आपके सामने है बताइए इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा अमीद है कि आप सब लोग जवाब दे चुके होंगे तो सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा फूर्थ ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा यानि मोहिद बिन गादरी जौर कलीमर अदिन अहमद आलहमस सरूर में इसे जूर के बारे में बात हो चुकी है कलीमर अदिन अहमद की पैदाइश हुई ह 1988 इसी में पनामें वीडेगा और 1988 इसी में पनाही में आपका इंतवा हुआ आला मस्तरूर के बारें बात किजностável आपका इसी में बदायों में आपकी पराईश हुई है और 2002 में आलिगर में आपका इंतवा हुआ है चलिए नेक्स कोशन देखिए जेल में से दो जुम्रे सही है मुमिन की घजल में जदीद लबो लहजा मिलता है घजल का आठ नकाप पोश आठ है इक्बाल के हाँ तघजल नाम को नहीं मिलता घजल बरहंगी किताब ला सकती है नाचीख और पुखार और शुरुगोगा की सही जुम्रे की निशान दही कीजिए इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा आप्शन करेक्ट हो जाएगा यानि दूसरा जुम्रा आपका सही हो जाएगा और चोथा भी जुम्रा आपका सही हो जाएगा नोट कर लेजिएगा ये आपका सही हो जाएगा क्लिर सभी को घजल का आर्ट नकापोश आर्ट है ये किसका बयान है आलहमा सुग्र का लिल सती है चलिए अगला कोशन देखिए जेल में दो सही जुम्रों दो सही जुम्रों की निशान दही किजिए शाद अजिमाबादी, मजरुख, सुल्तान पूरी, शहरियार, इर्फान, सिद्धिक तो सही जवाब क्या हो जाएगा, नोट कर लिजेगा, हमारा थर्ड आफशन जो है करेक्ट हो जाएगा यानि पहला जुम्रा आपका सही हो जाएगा, और तीसरा भी आपका सही हो जाएगा नोट कर लिजेगा, तीसरा भी आपका सही हो जाएगा सर उठाए बज में जाना में भला किस की मजाल, ये किस का है, तो ये हसरत मोहनी का है, नोट कर सकते है निगाह साकी ना महरबा ये क्या जाने, ये किसका है, तो ये मजरुष सुल्तान पूरी का है, आप मोट कर सकते हैं क्लियर होगे सबी को चलिए शाद अजीमा बादी के बारे मुझे बता दिए आपकी सने विलादत क्या है सने फात क्या है और ऐसे ही आप मुझे बता देंगे शहरयार के बारे में वैसे शहरयार के बारे में पीशे हम लोग बात भी कर चुके हैं तो सिर्फ शाहद अजीमाबादी के बारे में ही बात करते हैं रिपीट नहीं करते हैं तो शाहद अजीमाबादी की पैदाईश हुई है 1846 इसे में नोट कीजेगा पटना में और 1927 सीसे में पटना में आपका इंतिकाल हुआ है चलिए नेक्स कोशन देखिए जेल में दो जुम्रे दुरस नहीं और दो गलत है दो दुरस जुम्रों की निशान दही कीजिए बहुत आइम कोशन से देखें सबीए पूरी क्लास को आप बहुत केरफली आपको सुनना है और चीजों की आपको प्रैक्टिस करनी है इस स्वाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा पहला आफशन यानि पहला जुम्रा आपका सही हो जाएगा और तीसरा भी आपका सही हो जाएगा मुहमद हुसेन आजाद मुहमद असन गोपी चन्नारा पहला जुम्रा नाकिदीन का है और तीसरा जुम्रा है वो किसका है बहुत टिकिम का जुम्रा है नोट के लिजीगा क्लिर रगा सभी को चली अगला कुशिंग देखिए इक्बाल के नजम लेने खुदा के हुजूर में उनके किस शेरी मजमुआ में शामिल जर्ब कली में शामिल है बाल जिब्रील में शामिल है अर्मगान हिजाज में या फिर बांगे दरागे इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा तो आफ सब गोड कर लीजेगा हमारा दूसरा आफशन यानि बाले जिब्री चलिए अगला कोशन देखिए मज़के देर बावल जन्न सुबह सादिक ये नाम किस शायर के कसीरों के हैं लाक के हैं, दौक के हैं, सोदा के हैं और मुश्फिन के के तो आफ सब मुझे बताईए, इस कोशन का सवाल का सही जवाब क्या है तो आपका अंसर हो जाएगा हमारा थर्ड उपशन यानि सोदा मिर्जा महंमद रफी सोदा जिल में दो जमरें सही हैं सही जम्रों की निशान बही की दिये Forth William College Forth William College की तालिब से कोशन है तो बताइए सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा करिक्त अंसर क्या है तो हमारा answer हो जाएगा Forth Option यानि तीसरा जम्रा सही हो जाएगा और साथी साथ में चौथा भी जुम्रा हमारा करेक्टर हो जाएगा इकबाल के दूसरे अर्दू शेरी मजमुए का नाम क्या है तो सीधा सीधा आप इसका जवाब नूट कर लिजिए हमारा पहला आफशन यानि बाले जिब्री मुसन्निफिन और किताबों के इतिबार से सही जवाब की निशान भी किजिए शिबली नॉमानी मुहमद उसेन आज़ाद अलताफ उसेन हाली चाएम चांपूरी तो बदाए सवाल का इस कोशन का सही जवाब क्या है तो हमारा आंसर हो जाएगा फूर्थ आफशन जो ही करेक्ट हो जाएगा शिबली नॉमानी की किताब है सवाने है मौलाना रूम मुहमद उसेन आज़ाद की किताब कुंसी है तो वो है आब इहात अलताफ सेन हाली मुकदमा शिरुशारी चांपूरी मखजने नुकात क्लिर होगा सभी को चलिए नेक्स कोशन देखी क्या इतबार यहां का फिर उसको खार देका मिस्रे दोन की निशान दही करके मित अक्यमीर का शिर मकमल कीजिए तो बताईए इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा तो आफसर मोट कर लिजीगा हमारा अंसर हो जाएगा फूर्थ आफशन यानि जिसने जहां में आकर कुश एतबार पाया मिर के बारे में लोग बात कर चुके हैं मिर के बारे में दो तीन चीज़ा आप मोट कर लिजीगा अर्दू का जो पहला तथक्रा है निकात शौरा ये किसका तथक्रा है मिर तथक्रा है और इसमें कितने लोग का तथक्रा है एक सो तीन शौरा का जिक्रे मिर आपकी खुदनविश्ट है तो इसे भी आप नोट कर सकते हैं जिक्रे मीड जो है फारसी में आपकी खुद नविश्ट है चलिए नेक्स कोशन देखिए अदब ए तनकीद फन है साइंस नहीं को साइंसी तरिकेकार से मदद दे सकती है और ले रही है तनकीद से मुतालिक ये कौल किस का है सेद ये तो शाम हुसें का है कलीम अदीन अहमद का है मुहमद अहसन का है या फिर आला अखम सरूर का है इस कोशन का सही जबाब क्या हो जाएगा नोट कीजिए हमारा फूर्थ ऑफशन यानि आल अहमद सरूर जब इनसाफ अंधा हो जाए तो नाइनसाफी कानून बन जाती है ये मुकालमा ड्रामा जहाग में किस करदार ने अदा किया उस्ताग, शायर, रकासा, नोशाबा तो सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा नोट कीजेगा हमारा थर्ड आफशन यानि रकासा ये ड्रामा किसका है? यानि ये किस ड्रामे ये ड्रामा किसका है? जहाग ड्रामा जो है ये मुहम्मद हसन का है किसका ड्रामा है? मुहम्मद हसन का है मुहम्मद हसन के बारे में बात की जाए यापकी सने व्लादत क्या है सने वफात क्या है तो नोट कीजेगा 1926 में मुलादबाद में पैदाइश हुई है और 2010 में देहली में इंतिकाल हुआ है ड्रामा जहा कितने मनाजर पर मुझतमिल है तो 6 मनाजर पर मुझतमिल ये ड्रामा है चलिए अगला कोशन देखिए मुसनिफ के इतिबार से जेल के दो सही जुम्रों की निशान दही कीजी बहुत अहम कोशन देखिए आपके सामने है तो बताइए सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा बहुत अहम कोशन से ये सभी अफसानवी मजमूए है तो नोट किजेगा कुर्रतुलैन हैदर लिख लीजेगा कुर्रतुलैन हैदर बाबा लोग सारा दिन धू परनिदा पकड़ने वाली गाड़ी यह किस के हैं तो इसे भी आप नोट कर लीजेगा खया सामक गदी के अफसान वी मचमुए है क्लियर हो गया सभी को अलाव किसका है तो अलाव मालू हूँ सुहल अजिमाबादी का रोशनी की रफ्तार कुरत तो लेन हैदर का नजारे कृष्ण चंद्र तिलिसमे ख्याल ये कृष्ण चंद्र का पहला अफसान वी मचमुआ है शिकारी औरते मंटू का अफसान वी मचमुआ है क्लियर हो गया सभी को चली अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे नेक्स कोशन की जाने हुआ जब कुपर साबित वो तमगाय मुसल्मानी दरजल मिस्रा में से सही मिस्रा की मदद से मतला मुकमल कीजिए इस कोशन का सही जबाब के हो जाएगा नोट कीजिएगा हमारा फूर्थ आफशन नेटूटी शेख से जुनार तस्मी है सुल्मानी दस बाला शेख किस शायर का है तो आप सब को मालू होना चाहिए बिर्जा मुहम्मद रफी सौदा जिल में चार बयानाद दर्श किये गे हैं सही बयान की निशान दहे की लिए तनकीद गैस्वी अदब का कंगा है तनकीद अदब के जिसम का कोड है नकादों में नफरत का जजबा बहुत शदीद नहीं होता नकादों भरुसा करने से पहले मुम्किन बात का यकीन कर लो तो इस कोशन का सही जबाब क्या हो जाएगा नोट कर लिजेगा हमारा दूसरा आफशन जो है वो करेक्ट हो जाएगा तनकीद अदब के जिसम का कोड है ये किसका स्टेटमेंट है तो आप नोट भी कर सकते हैं फलावी का क्लिर हैं तनकीद को गैसवे अदब की जूँ कंगा नहीं बलकि यहां पर क्या होना चाहिए था गैसवे अदब की जूँ किसने कहा है तो आपका जवाब हो जाएगा टेनी सिन क्लिर हैं नकादों में नफरत का जजबा बहुत शदीद नहीं होता है यहां को होना जो बहुत शदीद होता है तो यह बयान किसका हो जाएगा ड्राइडन आप नोट कर लेंगे बहुत अहन फैक्ट है यह सब चीजें एक साथ में आपको बड़ी मुश्किल से मिलेगी नकाद पर भरोसा करने से पहले मुमकिन बात का यकीन कर लो हर नामुमकिन बात का यकीन कर लो यह स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा और यह किसका स्टेटमेंट है बाहरन का हर नामुमकिन बात का यकीन कर लो तो यह भी सही हो जाएगा चलिए अगला कोशन देखिए यहां पर देखिए आपके सामने एक अबारत है इस पूरी अबारत को आप पढ़ लिजे फिर आप मुझे बताईएगा यह अबारत किस किताब से माफूज है किस किताब से ली गई है तो नोट कीजेगा इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड आप्शन यानि नजीर आहमत की कहानी कुछ उनकी कुछ मेरी जवानी यह किस का मजबून है तो नोट की लीजेगा फरहतुल्लाबे क्या जाब बताए हमने फरहतुल्लाबे फरहतुल्लाबे की पैदाईश के बारे में अगर बात की जाए तो 1883 में दहली में पैदाईश हुई है और 1947 में हैदराबाद में आपका इंतिकाल हुआ है हयात जाविद किसकी किताब ही खाली की खाब बाकी ही खुदनविश्टे है आला मस्रूर की इबन बतूता के ताकुब में सफर नामा है इबन इशा का चलिए अगला कुशन देखिए मिर्जा मुहमद रफी सौदा का मदफन कहा है तो सीधा सीधा हमारा जवाब हो जाएगा फस्ट आफशन यानि लखनो चलिए अगला कुशन देखिए शायर की नजमों के लिहास से दो सही जुम्रों की निशान दखी किए तो बताईए इनमें से कौन से दो जम्रे हैं शायर की नजमों के लिहास से जो की करेक्ट हैं जो की सही है तो चलिए आप सब नोट कर लिजेगा सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड आफशन यानि पहला जम्रा आपका सही हो जाएगा और तीसरा भी आपका सही हो जाएगा खुदा की सनाथ आसार सल्फ ये दोनों नजमें किसकी हैं तो आप सब को मालूब होना चाहिए इसमाईल मेरिटी तोहीर शेर आशो मुफलसी ये नजमें किसकी हैं तो ये हैं नजीर अकबर आबादी की अब यहां पे देखें किसकी हैं चकबस की है कश्मीर किसकी हैं चकबस की है खाके दिल जो है जानसार अख्तर की नजम है फाखता की आवाज जोश मलीह अबादी गंगा किसकी नजम हैं सुरूब जहां अबादी की मादरे वतन किसकी नजम है सुरूब जहां आबादी की चलिए नेक्स कोशन देखिए कोशन नमबर एक क्यान में से लेके पंचान भी किस सवलाद जो है किस सवलाद के जवाब जेल में दिये गए अक्टबास के रोशनी में दीजिए देखिए आपके सामने कर सका लेहाजा वही खद जो शेफ हली वदीदी ने लिखवाया था उससे लेकर किलादार के पास भीजा गया मुकमल अक्टबास को पढ़ लेजी उसके बाद में सवलाद के जवाब देने की आप कोशिश की लिए चलिए देखिए पहला कोशिशन ने दर्जबाल अक्टबास की रोशनी में बताया किलादामोत के फाटक पर किसको हुसेन को क्यों रोका गया कोशिशन का जवाब क्या हो जाएगा जल्दे से आंसर कीजेगा तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा आफशन यानि वह अजासत नामा पेश नहीं कर सका क्लिर है दर्जबाल अक्टबास की रोशनी में सही जवाब की निशान दही कीजेए तो इस कोशिशन का सही जवाब क्या हो जाएगा तो आप सब मोट कीजेगा हमारा थर्ड आफशन जो है करेक्ट हो जाएगा बास जिलेर और उल अजम हमलावरों ने दो एक मरतवा यहां की पोलिटिकल खुवत को जरव पहुचाया नेस कोशिशन देखिए मुंदजबाल अक्टबास की हवाले से सही वागया की निशान दही कीजे तो बताई इस कोशिशन का सही जवाब क्या है सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा आफशन यानि हुसेन को खिला तमुट के फाटक फाटक पर रोका गया है चली अगला कोशिशन देखिए दर्जबाल अक्टबास की रोशनी में सही बयान की निशान दही कीजे दर्जबाल अक्टबास की रोशनी में सही बयान की निशान दही कीजे तो आप का अंसर हो जाएगा फरस्ट आफशन किलादार के पास भेजा गया खत शेख अली वजूदी ने लिक दिया था अगला कोशिशन देखिए दिये के अक्टबास की रोशनी में दुरस जवाब की निशान दही कीजे दिये के अक्टबास की रोशनी में दुरस जवाब की निशान दही कीजे तो आप कांसर हो जाएगा दूसरा आफशन रुत्बे इमामत में 6 बरस के बच्चे और 60 बरस के बूड़े में मासूमियत के अतिवार से कोई फर्क नहीं पड़ता चली अब यहाँ पे जो यह अतिवास है यह कहां से लिया गया था तो आप इस चीज़ मोट कर सकते हैं यह अतिवास अब्दुलहलीम शरड के नौवल फ्रिदोस बरी से माखूज है लिया गया है अब्दुलहलीम शरड की पैदाइश कोई 1860 इसवी में लखनों में और 1926 में लखनों ही में आपका इंतिकाल हुआ है चली अगला कोईशन देखिए अगें उसकी बाद देखें कोईशन नंबर 96 से लेके 100 सवालात के जवाब जेल में दिये गए अशार की रोशनी में दीजिये इन अशार को आपको पढ़ना होगा स्क्रीश शॉट ले सकते हैं बाद में अच्छे से रीट कर सकते हैं और नहीं के रोशनी में दिये गए सवालात के जवाब देने हैं संजाफ, ग्रेमा, पुर्ती, अंग्या का तालुक किस्से हैं तो सीधे आप इसका जवाब नोट कर लिजेगा हमारा थर्ड आफशन यानि लिवास हाँ ये चीज़ आप यहां पर नोट कर सकते हैं ये जो आशार यानि दर्स बाला आशार जो हैं ये कहां से लिए गए हैं तो मस्नवी सहर बयान से नोट कर लिजेगा मस्नवी सहरल ब्यान से माफूज है ये चीज़ आप क्लियर कर लिजे ये किस की मस्नवी है मीर हसन की मस्नवी है चली अगला कोशन देखिए इस इक्वास में आब रवा किन मानों में इस्तेमाल हुआ है तो इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा फर्स्ट आप्शन यानि एक किस्म का कपड़ा आब रवा किस किन मानों में इस्तेमाल हुआ है तो जवाब है एक किस्म का कपड़ा चली अगला कोशन देखिए इन इशार के रोशने में बताइए कि यका यक बहुत सारे चांद एक साथ कैसे नजर आए तो जवाब हो जाएगा हमारा फर्स्ट आप्शन चांद का अक्स पानी की लहरों में नजर आया इन अशार में किसके खुस्न की तारीफ की गई महरुख बदरे मुनीर बजमनिसा बेनजीर कोशन का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा आप्शन यानि बदरे मुनीर चली अगला कोशन देखिए इस इक्टबास में चांद किसके सामने ठेकरा लगने लगा अंसर हमारा हो जाएगा फर्स्ट आप्शन यानि बदरे मुनीर के खुस्न के सामने तो इस तरह से आज की इस important session में हम सभी निमिल करके पूरे 100 questions solve के हैं आप सभी की exam से पहले हमने आप सब के लिए model paper और unit wise questions की PDF आप के लिए prepare की है तो अधर आप इस PDF को हासल करना चाहते हैं और इन questions को आप solve करना चाहते हैं तरीका क्या होगा हल करने का आप PDF लीजिए उस PDF के end में questions के answer भी आपको मिल जाएंगे तो पहले आप mobile में solve कीजिए या laptop से किसी भी आप solve कीजिए question को आप solve कीजिए और उनके answers किसी paper पर आप note करते रहेंगे जो answer आपको लगे note कर लेजिए और end में दियेगे answer से match कर लेजिए फिर आप check कर लेजिए कितने questions आपके correct थे और कितने incorrect इस तरह से आप अपना analysis कर सकते हैं और आप check कर सकते हैं कि इस आने वाले exam में practice set अगर आप लगाते हैं तो वहाँ कहां पे आप stand करते हैं तो आज की session को आप सभी लोग खूब share कर दिये ताकि दूसरी लोग भी से मुस्तफिर हो सके और जितने भी लोग UGC net की preparation कर रहे हैं कोई उनमें से ऐसा ना हो कि उसे पता ना हो कि इस तरह की 100 question वाले class यहां पे हो रही और मुझे मालूम नहीं था और मैं practice करने से महरूम ह तो इस session को खूब share किजिए आज की session को यहीं तो रखते हैं मिलते हैं अगले class में तब तक कि लिए खुदा आफिज अपना ख्याल लखिएगा